जिससे कल तक हमें चिढ़ होती थी, जिससे हमें कल तक नफरत होती थी, जिसने हमारे देश को बर्बाद करने के लिए क्या नहीं किया, क्या-क्या साजिशें की, आज हमें अप-, हम उन्हें धर्म के नाम पर उन्हें अपने देश में पनाह देने जा रहे हैं। संविधान कभी नहीं कहता कि आप धर्म के आधार पर कानून बनाएं। अपनी वोट बैंक बनाने की कोशिश में यह देश को बर्बाद करने की बड़ी साजिश है। वह इलेक्शन लड़ेंगे, नेता बनेंगे, फिर कल होके क्या, क्या गारंटी है कि वह प्रधानमंत्री ना बने? क्या गारंटी है कि वह देश का रक्षा मंत्री ना बने? एक साजिश के तरह तहत अगर बन जाता है तो क्या हमारा देश बर्बाद, बर्बाद नहीं होगा? क्या पाकिस्तानी लोग हमारे आर्मी में शामिल होकर जासूसी नहीं करेंगे पाकिस्तान के लिए? जो हिंदू शरणार्थी बनकर आएंगे, जो पाकिस्तानी आएंगे, वह इंडिया के खिलाफ साजिश नहीं करेंगे, इसकी गारंटी कौन देगा? जब से भारत में CAA का नोटिफिकेशन जारी हुआ है तब से इसका विरोध भी देखा जा रहा है। भारत के साथ-साथ अमेरिका जैसे देश ने भी इस पर विरोध प्रकट किया है। अब विरोध किस बात का हो रहा है? क्या CAA लाना जरूरी था? क्या हमारे पास ऐसा पहले से कानून मौजूद नहीं था जिससे जो हमारे देश में शरणार्थी आए हैं उन्हें हम नागरिकता दे सकते थे? था ऐसा कानून, लेकिन CAA को लाने की क्या जरूरत थी, मैं आपको बता देता हूं। 2024 में लोकसभा चुनाव है, अब कल ही उसका चुनाव का तारीख जारी किया जाएगा और कुछ दिन पहले ही CAA का नोटिफिकेशन जारी किया गया। अब देखिए धर्म का धंधा किस तरह होता है और धर्म के नाम पर किस तरह पाकिस्तानी हिंदुस्तानी बन जाते हैं और नागरिकता दी जा रही है, बस उसे धर्म से जोड़कर देखा जा रहा है, बाकी कुछ नहीं है। आप अगर उसे धर्म की लहजे से ना देखें तो वह एक पाकिस्तानी है। आप उसे ये मत देखें कि वह मुसलमान है, हिंदू है, क्या है। आप बस इसे, उसे इतना देखिए कि वह कहां से है, किस देश से है। क्या वह पाकिस्तानी नहीं है? क्या वह अफगानिस्तानी नहीं है? क्या वह बांग्लादेशी नहीं है? जिससे कल तक हमें चिढ़ होती थी, जिससे हमें कल तक नफरत होती थी, जिसने हमारे देश को बर्बाद करने के लिए क्या नहीं किया, क्या-क्या साजिशें की, आज हमें अप-, हम उन्हें धर्म के नाम पर उन्हें अपने देश में पनाह देने जा रहे हैं। हम सिर्फ धर्म के नाम पर उन्हें अपने देश की नागरिकता दे-, देने जा रहे हैं, उन्हें अपने देश में नौकरियां देंगे, उन्हें अपने घर के सामने बसाएंगे। क्या कोई इस चीज का सर्टिफिकेट दे सकता है कि कल होके कोई जासूस पाकिस्तान का इंडिया में घुस न जाए, ये नागरिकता लेकर हमारे यहां नौकरी न करे? कौन इस बात का सर्टिफिकेट बांटेगा कि वह जो पाकिस्तानी आएंगे वह इंडिया से देशभक्ति निभाएंगे, कि वो जो पाकिस्तानी आएंगे वह हमारे देश से मोहब्बत करेंगे, प्यार करेंगे? क्या वह पाकिस्तानी हमारे देश को बर्बाद करने की साजिश में शामिल नहीं होंगे?
कौन इस बात की सबूत दे सकता है? आप हमें जवाब दें। क्या आपके घर के सामने कोई पाकिस्तानी कॉलोनी बस जाए, क्या आपको मंजूर होगा? क्या हमारे यहाँ हमारे बच्चे को नौकरी नहीं दी जा रही है और वह जो शरणार्थी आएंगे हिंदू के नाम पर, धर्म के नाम पर हमारे यहाँ की नागरिकता लेंगे, क्या हमें हमारे बच्चों को छोड़कर उन्हें नौकरी दी जाएगी? क्या हमें आपको मंजूर होगा? आप हम आपकी हमारी बस यही गलती है कि हर चीज को हम धर्म के नाम पर जोड़ कर देखते हैं। हम समझते नहीं हैं कि जिससे हमने जिसने हमारे देश को बर्बाद करने की कोई कसर नहीं छोड़ी, हर साजिश की, लेकिन हमारे आर्मी को सैल्यूट कि उन्होंने उनकी हर साजिश को नाकाम कर दिया। आज उन्हें बस धर्म के नाम पर पाकिस्तानी लोगों को इंडिया में बसाने की साजिश की जा रही। और दूसरी सबसे बड़ी बात कि संविधान को बर्बाद करने की भी साजिश है, क्योंकि संविधान कभी नहीं कहता कि आप धर्म के आधार पर कानून बनाएं और धर्म के आधार पर लोगों को नागरिकता दें। किस कानून में, किस संविधान में इसका जिक्र है? एक जबरदस्ती मुसलमान को छोड़कर बाकी जो धर्म के लोग हैं, पाकिस्तान भले पाकिस्तानी क्यों ना हो, अपनी वोट बैंक बनाने की कोशिश में यह देश को बर्बाद करने की बड़ी साजिश है। इसका हर कोई, हर किसी को खिलाफ करना चाहिए, विरोध दर्ज करना चाहिए। जिसके अंदर जरा सा भी बुद्धि है, जरा सा भी देशभक्ति है, जरा सा भी देश से प्यार है, तो इसे इस कानून से नफरत होनी ही चाहिए, क्योंकि यह कानून पाकिस्तानियों को देश में रहने की न सिर्फ अधिकार देता है, बल्कि देश में रहकर उसे हर काम करने की अधिकार देता है, जो हम भारतीयों को गौरव है उस काम करने को। वह पाकिस्तानी हमारे देश में आकर शरणार्थी बनकर आएंगे, नागरिकता लेंगे अपना, फिर नागरिकता लेने के बाद नौकरियां लेंगे, अपना अधिकार मांगने लगेंगे, नौकरियां लेने के बाद वह इलेक्शन लड़ेंगे, नेता बनेंगे, फिर कल होके क्या क्या गारंटी है कि वह प्रधानमंत्री ना बने? क्या गारंटी है कि वह देश का रक्षा मंत्री ना बने? और जब एक साजिश के तरह तहत अगर बन जाता है तो क्या हमारा देश बर्बाद बर्बाद नहीं होगा? क्या पाकिस्तानी लोग हमारे आर्मी में शामिल होकर जासूसी नहीं करेंगे पाकिस्तान के लिए? क्या ऐसा कोई सर्टिफिकेट बांटा जाता है कि सिर्फ मुसलमान ही देश विरोधी होते हैं? कई ऐसे लिस्ट है जिनका नाम मैं गिना दूंगा, वो धर्म के हिंदू है लेकिन उन्होंने पाकिस्तान के लिए जासूसी की है और जासूसी करते हुए वह पकड़ाए हैं। तो क्या गारंटी, कौन गारंटी देगा? मोदी जी गारंटी देंगे, अमित शाह जी गारंटी देंगे कि वो जो हिंदू शरणार्थी बनकर आएंगे, जो पाकिस्तानी आएंगे, वह इंडिया के खिलाफ साजिश नहीं करेंगे? इसकी गारंटी कौन देगा?
बस इस नजरिए से लोग खुश हैं कि हाँ, इन मुसलमानों को नागरिकता नहीं दी जा रही है, हिंदू को नागरिकता दी जा रही है, इसीलिए बस खुश है। यह इस बात को वह दिमाग में नहीं ला रहे हैं कि नागरिकता किसे दी जा रही है। पाकिस्तान हिंदू पाकिस्तानी को दी जा रही है, हिंदू मुसलमान छोड़ दीजिए। अगर हमारे देश के कोई मुसलमान पाकिस्तान में जाएगा तो उसे नफरत की निगाह से देखी जाती है, हिकार की निगाह से देखी जाती है, उसे भारतीय कहा जाता है, न कि मुसलमान कहा जाता है। लेकिन हमारे अंदर क्या है, बस राजनीतिक के लिए, राजनीतिक रोटी सेकने के लिए, अपनी पार्टी को किसी तरह चुनाव जिताने के लिए, वोट बैंक तैयार करने के लिए एक बड़ी राजनीतिक चल रही है। आपको पता है कि चाहे बांग्लादेश हो, चाहे अफगानिस्तान हो, चाहे पाकिस्तान हो, इन तीनों देश से कई गुना मजबूत हमारा देश है और कई गुना हालत हमारे देश की आर्थिक स्थिति से लेकर हो, राजनीतिक स्थिति से लेकर हम बेहतर है। चाहे शिक्षा में हो, स्वास्थ्य में हो, रोजगार में हो, हम तीनों देश से बेहतर है। ढाई तीन करोड़ अल्पसंख्यक हिंदू धर्म के लोग वहां उस तीनों देशों में रहते हैं। क्या गारंटी है कि वह लोग जब इतना आसान हो जाता जाएगा नागरिकता लेना, तो क्या गारंटी है वह ढाई तीन करोड़ लोग भारत नहीं आएंगे और भारत, भारत की नागरिकता नहीं मांगेंगे? सवाल यह बड़ा कठोर सवाल है। पाकिस्तानियों को नागरिकता क्यों दे? क्यों पाकिस्तानी को भारतीय बुलाए? क्यों पाकिस्तानी को अधिकार दे हमारे, हमारी सरकार को चुनने का? क्यों पाकिस्तानियों को अधिकार दे हमारे प्राइम मिनिस्टर को चुनने का? क्यों पाकिस्तानियों को अधिकार दे हमारे संसद को चुनने का? क्यों पाकिस्तानियों को अधिकार दे हमारे विधायक को चुनने का? क्यों पाकिस्तानी को अधिकार दे ह-, ह-, हमारे यहाँ नौकरी लेने का? क्यों पाकिस्तानी को अधिकार दे हमारे आर्मी में शामिल होने का? हम कभी भी उसको अधिकार नहीं देंगे। हम ना देखेंगे कि वह हिंदू है कि मुस्लिम है, हम देखेंगे कि वह पाकिस्तानी है। और जितनी नफरत पाकिस्तानी से होनी चाहिए उतनी हमारे दिल में है। और उस पाकिस्तानी जो एजेंट, एजेंडा है, किसी भी तरह एक धर्म का नाम लेके उसे इंडिया की नागरिकता दी जाए और हर अधिकार दिया जाए, इसके खिलाफ हम लोग संघर्ष करेंगे, लड़ेंगे।